नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NewsroomPost की खास पेशकश स्पोर्ट्स पोस्ट में। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि भारत की टी20 टीम का ऐलान किस तारीख को होगा, जो जिसकी डेट सामने आ रही है। तो चलिए आपको बताते हैं इस वीडियो में। तो आपको बता दें कि मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स का मैच 27 तारीख को दोपहर साढ़े तीन बजे दिल्ली में होने जा रहा है। और जो खबरें आ रही है उसके अनुसार यह है कि रोहित शर्मा वहां पर मुलाकात कर सकते हैं सेलेक्टर से, दिल्ली में ही मुलाकात होगी और उसके बाद टीम का अनाउंसमेंट होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आईसीसी ने एक तारीख आखिरी रखी, यानी कि एक तारीख तक सभी को अपनी टी20 टीम का ऐलान करना है। ऐसे में एक तारीख से पहले टी20 टीम का ऐलान करना ही करना पड़ेगा और अब उसको एक तारीख में ज़्यादा वक्त रह नहीं गया। और ऐसे में यहां पर बताया जा रहा है कि 27 तारीख को एक मीटिंग हो सकती है दिल्ली में, जिसके बाद टीम का अनाउंसमेंट होगा। यानी कि 26, 27, 28, यानी कि कल, परसों और तरसों में से किसी एक दिन में, यानी कि सैटरडे और संडे में से किसी एक दिन आपको टीम जो है भारत की अनाउंसमेंट हो जाएगी और पता चल जाएगा कि आखिर वो 15 खिलाड़ी कौन से हैं जो भारत की तरफ से टी20 वर्ल्ड कप में खेलते हुए आपको दिखाई देंगे। तो पर आखिर वो 15 खिलाड़ी कौन-कौन से होंगे, तो चलिए उस पर भी एक नज़र डाल लेते हैं। तो यहां पर देखा जाए तो रोहित शर्मा, यशस्वी जायसवाल तो बहुत साफ-साफ पता चल रहा है, विराट कोहली की भी जगह पक्की है। 4 नंबर पर सूर्य कुमार यादव खेलेंगे। ये 4 खिलाड़ी ऐसे हैं जिनका टीम में होना ये लगभग तय माना जा रहा है। अब पांचवा पे ये है कि पांचवें पे क्या ऋषभ पंत, केएल राहुल आपके होंगे या फिर ईशान किशन या संजू सैमसन में से कोई एक हो सकता। तो अभी के सिनारियो में देखें तो ऋषभ पंत बहुत आगे चल रहे, पर दूसरे विकेट कीपर के तौर पर किसको रखा जाता है, केएल राहुल या संजू सैमसन, तो इस पर सवाल होगा। पर अब यही जो है सबसे बड़ा मुद्दा प-, 5 नंबर पर यही है कि कौन होगा विकेट कीपर। तो ये हो गया। उसके बाद 6 और 7 नंबर सबको पता है कि हार्दिक पांड्या आपको 6 नंबर पर खेलते हुए देखेंगे और रविंद्र जडेजा 7 पे होंगे और शिवम दुबे आपकी टीम में होंगे ही होंगे, ये भी लगभग तय है, पर वो खेलेंगे नहीं खेलेंगे ये नहीं पता, पर वो होंगे। तो ये 6 7 8 पे ये हो गए, 8 खिलाड़ी ये हो गए। उसके बाद अगर देखा जाए तो रिंकू सिंह भी आपको टीम में खेलते हुए देखेंगे, 9 खिलाड़ी हो गए। फिर उसके बाद कुलदीप यादव और यहाँ पर चहल 11 खिलाड़ी हो गए। अब तेज गेंदबाज देखा जाए तो तेज गेंदबाज पे मोहम्मद सिराज, अर्शदीप सिंह और उसके बाद जसप्रीत बुमराह, ये हो गए आपके 14 खिलाड़ी। और 15 खिलाड़ी आपका Shubman Gill as a backup opener जा सकते हैं, ऐसा जो रिपोर्ट्स के अनुसार जो खबरें आ रही है। तो ये 15 खिलाड़ी। पर जो सबसे बड़ी खबर ये है कि 27 या फिर ज्यादा से ज्यादा 28 तारीख को आपको पता चल जाएगा कि आखिर वो 15 खिलाड़ी कौन से हैं जिनको चुन लिया गया है और बीसीसीआई यहाँ पर 27 और 28 किसी एक तारीख में टीम का अनाउंसमेंट कर सकती है। तो ये जो खबर थी हमने आपको बताया, आपके हिसाब से आप अपनी टीम बताइए कि जैसे कि आप देख रहे होंगे इरफान पठान, हरभजन सिंह, वीरेंद्र सहवाग सब अपनी अपनी टीम बता रहे, तो आप भी उसी तरीके से अपने 15 खिलाड़ियों की टीम हमें बता सकते हैं, उस पर भी बात करेंगे। मेरे साथ स्पोर्ट बस इतना ही, और भी खबरों के लिए देखते रहिए NewsroomPost.